Hello guys, welcome back to my channel. And guys, आज मैं आपको बताने वाला हूँ रीलेंस एप्लीकेशन को आप अपने फ़ोन में कैसे यूज़ करेंगे। तो गाइस, अगर आप भी जानना चाहते हो रीलेंस एप्लीकेशन क्या है और इस एप्लीकेशन को हम अपने फ़ोन में कैसे यूज़ करें, तो फिर इस वीडियो को देखते रहिए। वीडियो शुरू करने से पहले गाइस, अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ कर लीजिए और साथ में इस बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पर सेट कर दीजिए। तो चलिए फ्रेंड्स, आज का ये वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले तो गाइज़ आपको करना क्या होगा, प्ले स्टोर के अंदर जाना है और प्ले स्टोर में जाने के बाद रिलायंस एप्लीकेशन को अपने फ़ोन में डाउनलोड कर लीजिए और डाउनलोड करने के बाद इस एप्लीकेशन को अपने फ़ोन में ओपन कर लेना है। और गाइज़ जैसे इस एप्लीकेशन को ओपन करेंगे, ओपन करने के बाद इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा। तो हम गाइज़ क्या करेंगे, सबसे पहले यहाँ पर देखते तो हमारे सामने बहुत सारे ऑप्शन यहाँ पर हमें जो है मिल जाएंगे। तो हम किसी भी एक चीज़ के ऊपर क्लिक करेंगे और उसके बाद हमारे सामने होम पेज आ जाएगा, ठीक है। अब गाइज इसके अंदर हमें जो है क्या क्या ऑप्शन मिलेंगे। बेसिकली ये जो एप्लीकेशन एक फ़ोटो एडिटर एप्लीकेशन है, साथ ही साथ D L D S L R blur करने का भी ऑप्शन मिल जाएगा, साथ ही साथ D S L R camera भी हमें जो मिल जाएगा, जिससे हम जो है ब्लर वगैरह कैप्चर कर पाएंगे फ़ोटो में, ठीक है। अब गाइज यहाँ पर जो है सबसे पहले तो डी एस एल आर का ऑप्शन मिलेगा। डी एस एल आर ब्लर वाला आप देख सकते हो। इसके अंदर अगर आप अपनी फ़ोटो में जो ब्लर करना है तो यहाँ पर आप जो है इसके ऊपर क्लिक करके आप जो है कोई भी फ़ोटो सेलेक्ट करके इसमें जो ब्लर वगैरह करना है तो आप जो है ईजिली कर पाएंगे। यहाँ पर आप सेलेक्ट करेंगे फोटो एंड उसके बाद ब्लर करना है तो फोटो में आप जो है ब्लर कर पाएंगे, ठीक है। जैसे फॉर एग्जांपल के लिए हम यहाँ पर ये फोटो सेलेक्ट करते हैं और उसके बाद मैं आपको बता भी देता हूँ, उसके अंदर थोड़ा सा वेट करेंगे, थ्री सेकेंड तक हम यहाँ पर वेट करेंगे। उसके बाद हमने जो भी फोटो सेलेक्ट किया उसमें जो है ब्लर हो जाएगा, ठीक है। अब देख सकते हो ये वाली फ़ोटो हमने सेलेक्ट की है और उसके बाद पीछे का जो बैकग्राउंड है वो यहाँ पर जो है ब्लर हो जाएगा, ठीक है। और उसके बाद यहाँ पर इसके अलावा हम देखेंगे और हमें जो कैमरा यूज़ करना है तो कैमरा यूज़ का भी ऑप्शन हमें जो मिल जाता है, शूटिंग का ऑप्शन मिलेगा, इसके ऊपर हम क्लिक करेंगे, अलाउ पे क्लिक करेंगे और उसके बाद यहाँ पर हमारा जो है कैमरा ओपन हो जाएगा, ठीक है। अब इसके अंदर क्या होगा कि कैमरे के अंदर भी बहुत सारे ऑप्शन जो है हमें मिल जाते हैं यहाँ पर ब्लर करने के, ठीक है। तो जैसे फॉर एग्जांपल के लिए यहाँ पर आप देखते हो हमें ब्लर करना है तो हम इसके ऊपर क्लिक करेंगे और उसके बाद यहाँ पर देखते हो बैकग्राउंड जो ब्लर हो जाएगा और इसी इस फूल का जो फोटो है वो सिर्फ कैप्चर होगा, ठीक है। हम इसके ऊपर टैप करेंगे और यहाँ पर ये आ जाएगा। हमें फोटो कैप्चर करना है तो हम इसके ऊपर क्लिक करेंगे और इसकी फ़ोटो कैप्चर हो जाएगी और यहाँ पर जो है सेव हो जाएगी, ठीक है। तो इसी प्रकार से वीडियो लेना है तो वीडियो भी यहाँ पर आप जो है ईजिली ले पाएंगे। इसके ऊपर क्लिक करके आपको वीडियो भी लेना है ब्लर वाली, तो इसके ऊपर क्लिक करके आप जूम वगैरह करना है तो इस तरह से आप जो है कर पाएंगे। डायरेक्टली यहाँ पर क्लियर आप फोटो किसी का भी लेना है तो बैकग्राउंड ब्लर करके आप जो है फोटो वगैरह ले पाएंगे, ठीक है। तो ये ऑप्शन इसके अंदर बेस्ट ऑप्शन है और मिल जाता है हमें यूज़ करने के लिए। अब गाइस इसके अंदर क्या क्या और मिलता है, जैसे एल्बम वाला ऑप्शन मिलेगा। अगर आप अपने एल्बम के अंदर कोई फ़ोटो है वो यहाँ पर हमें जो है शो हो जाती है, ठीक है। यहाँ पर ये फोटो मैंने कैप्चर किया था, यहाँ पर ये जो है शो हो रहा है, ठीक है। इसके अलावा गाइस हम यहाँ पर देखेंगे हमें और भी ऑप्शन मिलेंगे, जैसे यहाँ पर जो है कलर लैब का ऑप्शन मिलेगा। इसके ऊपर क्लिक करने के बाद हमें कोई भी फ़ोटो चूज़ करनी है, फॉर एग्जांपल हम ये वाली फ़ोटो चूज़ करते हैं। अब इसे एडिट करने के बहुत सारे ऑप्शन हमें जो है इसके अंदर मिल जाते हैं, ठीक है। जैसे इसके अंदर हम देखेंगे फिल्टर वाला भी ऑप्शन मिलेगा, फिल्टर के ऊपर क्लिक करेंगे तो बहुत सारे अलग अलग हमें जो है फिल्टर मिल जाएंगे, ठीक है। जैसे फॉर एग्जांपल हम फर्स्ट वाला फिल्टर यूज़ करेंगे, यूज़ पे क्लिक करेंगे और उसके बाद यहाँ पर ये जो है फिल्टर यूज़ हो जाएगा, ठीक है। अब यहाँ पर पहले की फ़ोटो देखनी है तो बहुत सारा डिफरेंट हमें यहाँ पर शो हो रहा है, देख सकते हो आप।
और गाइस इसके अलावा और भी बहुत सारे अलग अलग जो इसके अंदर फिल्टर हमें जो यूज़ करने के लिए मिल जाता है। जैसा भी फिल्टर आपको चाहिए वो यहाँ पर आप यूज़ कर सकते हो और फोटो में आप डिफरेंस देख सकते हो, ठीक है। इस तरह से आप फोटो यूज़ करके फोटो में जो भी डिफरेंट आप यूज़ करना चाहते हो वो यहाँ पर आप जो है कर पाएंगे। उसके बाद यहाँ पर अप्लाई वाला ऑप्शन मिलेगा, अप्लाई पे क्लिक करके यहाँ पर यूज़ कर सकते हो इस फिल्टर को। एक्सपोजर का ऑप्शन मिलेगा, इसके ऊपर क्लिक करके आप देख सकते हो इसके अंदर ब्राइटनेस है, ए आई रिटच है, एक्सपोजर है, जो भी कलर्स कॉन्ट्रास्ट है, जो भी आपको हाईएस्ट वगैरह लो वगैरह करना है वो यहाँ पर आप जो है इंक्रीज वगैरह करना है, शेडो वगैरह जो भी अपने हिसाब से करना है आप जो है कर पाएंगे, ठीक है। उसके बाद टिक वाले ऑप्शन पे हम क्लिक करेंगे। उसके बाद हम देखेंगे तो यहाँ पर कलर वाला भी ऑप्शन मिलेगा, जिसके अंदर कलर अगर आपको कम ज़्यादा करना है, चेंजेस करना है तो वो भी यहाँ पर आप जो है ईजिली कर पाएंगे। इसी के साथ साथ आप देखेंगे आपको फ्रेम चाहिए तो अलग अलग फ्रेम भी यहाँ पर आपको मिल जाएगी। और गाइस यहाँ पर बहुत सारे और भी ऑप्शन मिल जाएंगे, क्रॉप करना है तो क्रॉप वगैरह सब कुछ यहाँ पर आप जो है कर पाएंगे। ये ऑप्शन भी इसके अंदर आपको मिल जाएगा। यहाँ पर देखते तो आपको डब्ल्यू बी का ऑप्शन मिलेगा, स्मार्ट एच डी आर का ऑप्शन मिलेगा, पोर्ट्रेट का ऑप्शन मिलेगा, ग्लो का ऑप्शन मिलेगा, बहुत सारे ऑप्शन एडिटिंग के इसके अंदर टूल्स जो आपको मिल जाते हैं। जो भी आपको एडिटिंग करना है यहाँ पर इजीली आप आराम से एडिटिंग कर पाएंगे और अपनी फ़ोटो को इनहांस कर पाएंगे, ठीक है। उसके बाद सेव करने के लिए क्या करना होगा, ऊपर की साइड में देखते तो यहाँ पर सेव वाला ऑप्शन मिलेगा, इसके ऊपर हम क्लिक करेंगे और उसके ऊपर क्लिक करने के बाद सेव एट एल्बम, ये फोटो हमारी गैलरी में सक्सेसफुली जो है सेव हो चुकी है, ठीक है। तो इस तरह से गाइज आप अपने फ़ोन में रील लेंस एप्लीकेशन को अपने फ़ोन में यूज़ कर सकते हो और गाइज साथ ही साथ इसके अंदर फोटो कैप्चर कर सकते हो, वीडियो बना सकते हो, अपनी फ़ोटो को एडिट कर पाएंगे। बहुत सारे ऑप्शन इसके अंदर आपको जो है मिल जाते हैं।